नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Reeta village blog में। दोस्तों, आज मैं फिर आई हूँ एक नए रेसिपी के साथ। आज मैं बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट चटपटा नाश्ते बनाने वाली हूँ, जो कि poha matar paneer है। दोस्तों, आज मैं गई थी बाज़ार, बहुत ज़्यादा लेट हो गया है, बच्चों को बहुत ज़्यादा भूख लगा है, तो मुझे लगा आप लोग के बीच भी बना के शेयर कर दे रही हूँ और बच्चों को भी नाश्ता हो जाएगा। तो दोस्तों, हमारे वीडियो में शुरू से लास्ट तक आप लोग बने रहिए और चलिए देखिए मैं किस तरीके से बनाकर तैयार करती हूँ। अब मैं आ गई हूँ अपने चूल्हा के पास। अब चूल्हा हमारा जल चुका है, चूल्हे के ऊपर रख दे रही हूँ कढ़ाई। कढ़ाई भी हमारा गर्म हो चुका है, मैं इसमें डालूँगी सरसों के तेल। दोस्तों, आप लोग रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, पर हमारे पास सरसों का तेल है तो मैं सरसों के तेल में ही बनाऊँगी। तेल हमारा गर्म है, अब इसी में मैं थोड़ा सा मूंगफली के दाना फ्राई कर ले रही हूँ, जितना हमें चाहिए। मूंगफली के दाना हमारे लगभग फ्राई हो चुके हैं, थाली में निकाल ले रही हूँ इसे। इसी तेल में अपना पनीर भी फ्राई कर लूँगी। पनीर को अपने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। पनीर भी लगभग हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे भी मैं एक कटोरी में निकाल ले रही हूँ। इसी तेल में मैं डालूँगी आधा चम्मच सरसों के दाना। दोस्तों, मैं जीरा से छौंक नहीं लगाऊँगी क्योंकि poha matar paneer सरसों के दाने से बहुत ज़्यादा टेस्ट आते हैं। इसी में मैं थोड़ा सा अब डालूँगी करी पत्ता। करी पत्ता डालने के बाद मैं डालूँगी इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट थोड़ा सा। इसके बाद मैं डालूँगी इसमें कटा हुआ प्याज।
प्याज को मैं अपने गोल्डन ब्राउन होने तक भून ली हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर। स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी। दोस्तों, हमें इसमें ज़्यादा मसाला नहीं डालना है। नमक भी डाल दी हूँ। अब इसके बाद अपने अच्छे तरीके से मसाले को पका ले रही हूँ। मसाला हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुके हैं। इसमें डालूँगी कटा हुआ टमाटर। टमाटर भी हमारे लगभग गल चुके हैं। अब मैं इसमें डालूँगी हरे मटर का दाना। इसे भी अच्छे से मिला लेती हूँ। इसके बाद मैं पाँच मिनट तक इसे धीमे आंच पर पकाऊँगी ताकि हमारे मटर अच्छे तरीके से गल जाएँ। पाँच मिनट के बाद चेक कर ले रही हूँ। टमाटर हमारे पक जाने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से पानी भी छोड़ दिए हैं। मटर भी हमारे बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं। अब मैं इसमें डालूँगी अपना चूड़ा, जो कि 10 मिनट पहले से ही भिजा के इसे अच्छे तरीके से धोकर साफ़ कर ली थी। इसे भी मैं अच्छे तरीके से मिलाऊँगी। बहुत ही अच्छे तरीके से मिल चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ अपने मूंगफली के दाना। इसे भी अच्छे तरीके से मिला लेती हूँ। मिलाने के बाद हमें थोड़ी देरी तक इसे भूनना है। इसके बाद मैं इसमें डाल दे रही हूँ पनीर।
इसे भी अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। दोस्तों, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हमारे poha matar paneer से। आप लोग भी इस तरीके से बना के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और हेल्थी नाश्ता है। अब हमारे पोहा पनीर पक के तैयार है। इसमें मैं डाल दे रही हूँ हरे धनिया का पत्ता। इसके बाद इसे अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। पोहा हमारा बन के रेडी है। अब मैं इसे परोस लेती हूँ एक प्लेट में। दोस्तों, अगर आप लोग को ज़रा सा भी हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। हम फिर मिलेंगे आप सभी से एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।